Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं Yawan Dhakal आज फिर मैं आप लोगों के सामने एक ऐसा captcha entry work लेके आया हूँ जहाँ पे आपको एक एक captcha को फिलअप करने का सिक्स रुपीज़ अर्न होगा। तो ये बहुत ही बढ़िया सा वर्क है। अब यहाँ पे वर्क करने के लिए आपको एक फॉर्म को फिलअप करना होगा, तो एक एक स्टेप को ध्यान से देखिएगा क्योंकि ये थोड़ा सा अलग तरह का फॉर्म है, यहाँ पे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है जो आप भर नहीं पाएंगे। इसीलिए एक एक स्टेप मैं आप लोगों को बताऊंगा किस तरीके से फॉर्म को फिलअप करना है। इसीलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा, बिना स्किप किए हुए देखिएगा। तो आइए चलते हैं, फॉर्म को फिलअप करते हैं। तो सबसे पहले देखिए, let's work from home, twenty five thousand plus vacancies, earn up to fifty thousand per month, यानी कि पच्चीस हज़ार से भी ऊपर यहाँ पे वैकेंसीज आपको मिलेगा और फिफ्टी थाउजेंड तक आप यहाँ पे अर्न करेंगे। तो अब आपको यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करना है। तो फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, ये सब कुछ आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा। जीमेल और ईमेल आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा, ये सही डालना होगा। यहाँ पे आपको मैसेज आएगा, इसीलिए इसको सही डालिएगा। या क्वालिफिकेशन में आप देखिएगा ये जो दिखाया गया है ये क्या है, ये इसके बारे में भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। और यहाँ पे थोड़ा सा अलग तरह का फॉर्म को फिलअप करना है, इसीलिए पूरा देखिएगा, एक एक स्टेप को आप लोग देखिएगा, समझिएगा। तो सबसे पहले आपको आपका नाम लिखना होगा, फर्स्ट नेम लास्ट नेम लिखेंगे। उसके बाद आपको जीमेल और ईमेल आईडी यहाँ पे लिखेंगे। आपका जो ईमेल आईडी है वही यहाँ पे लिखेंगे, सही ईमेल आईडी आपको यहाँ पे लिखना होगा। तो इसके बाद आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन, क्वालिफिकेशन में आप देखिए सबसे नीचे से चलते हैं। अब मैं आप लोगों को एक एक के बारे में बताऊंगा। सबसे नीचे क्यू एक्स है, इसका मतलब है आपको क्लास टेंथ फेल या उससे नीचे के जो भी स्टैंडर्ड है उसको क्यू एक्स बोला जाता है। तो यहाँ पे आप क्लास टेंथ से नीचे भी अगर आपके पास क्वालिफिकेशन तब भी आप यहाँ पे वर्क कर पाएंगे। तो इसके बाद आपको क्यू एस मिलेगा, ये क्लास ट्वेल्थ है। क्यू एल मतलब college first year, second year, third year. Q M का मतलब ग्रेजुएशन कंप्लीट पास किया हुआ। क्यू एल एल का मतलब ग्रेजुएशन से भी ऊपर का आपका जो क्वालिफिकेशन है उसको क्यू एल एल बोला जाता है। तब आपको यहाँ पे सही इन्फॉर्मेशन डालना है, आपको सेलेक्ट करना है। तो इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे। अब आपको दूसरा स्टेप देखिए, choose at least three works, यानी कि तीन वर्क्स को आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा, तीन जॉब को आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा। देखिए record writing, captcha work, micro jobs, political research. यहाँ पे आपको रिकॉर्ड राइटिंग वर्क और माइक्रो jobs में नो वैकेंसीज दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अभी वैकेंसीज नहीं है दो में, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पे थ्री वर्ड्स को आपको सेलेक्ट करना होगा। इसीलिए आपको इस तरीके से थ्री वर्ड्स को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको captcha work यहाँ पे political research, micro jobs, record writing work, यहाँ पे ये जो दिखाई दे रहा है ये चार, यहाँ पे आपको मैं जो लिखूंगा उसी चीज़ को आपको लिखना होगा। क्या लिखना है देखिएगा, यस I am interested, इतना लिखना होगा। यही चीज़ आपको इन चारों में लिखना होगा। तो इतना लिखने के बाद अब आपको चारों में I am interested लिखेंगे। उसके बाद आपको वर्क नंबर लिखना होगा। तो वर्क नंबर क्या है ये आप लोगों को समझना होगा, ध्यान से देखिएगा, मैं जो लिखूंगा वही आपको भी टाइप करना होगा। यहाँ पे देखिए कैपिटल टी और वन एट लिखेंगे और कॉमा लिखेंगे, फिर आपको कैपिटल जेड लिखेंगे, टू एट लिखेंगे, बस इतना लिखना है यहाँ पे आपको। एनी एक्सपीरियंस अबव वर्क, तो इसमें आपको येस कर देना है।
तो एक्सपीरियंस का ईयर्स लिखना होगा, ईयर्स में लिखना होगा, यानी कि आपको टू ईयर्स से ऊपर लिखेंगे तो हम लिखेंगे थ्री ईयर्स। अब आपका एज यहाँ पे लिखना होगा, तो जो आपका एज है उसको आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा। इतना करने के बाद अब आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना होगा। अब देखिए दूसरा पेज ओपन हो गया। अब यहाँ पे आपको आपका नेम लिखना होगा सबसे पहले, उसके बाद आपको क्वालिफिकेशन लिखना होगा। तो क्वालिफिकेशन के लिए आपको, अगर आप भूल गए हैं तो बैक में चले जाइए, वहाँ पे आपने जिस चीज़ को सेलेक्ट किया है उसी चीज़ को आपको यहाँ पे लिखेंगे। उसी को ये जैसे क्यू एम लिखा हूँ मैं, सेलेक्ट किया हूँ, तो इसके बाद नेक्स्ट करेंगे और क्यू एम ही मुझे वहाँ पे टाइप करना होगा। तो देखिए इस तरीके से मुझे यहाँ पे कैपिटल क्यू और कैपिटल एम जो लिखा है वही करना होगा। फादर्स नेम लिखना होगा, यहाँ पे आपका जो फादर्स का नाम नेम है वो आप यहाँ पे टाइप करेंगे। लास्ट ईयर परसेंटेज, आपका लास्ट ईयर में कितना परसेंटेज आया था वो आपको यहाँ पे लिखना होगा, टाइप करना होगा। स्किल्स में आप क्या लिखेंगे, जो मैं लिखूंगा उसी चीज़ को आपको यहाँ पे लिखना होगा। तो basic knowledge of captcha typing, sixty words per minute typing speed, ये आपको स्किल्स में डालना होगा। तब आपको चले जाना है हॉबीज़ में। हॉबीज़ में आप जो भी आपका हॉबीज़ है वो डालेंगे, प्लेइंग गेम्स और भी कुछ आपका हॉबीज़ है तो यहाँ पे आप डालिएगा। और दूसरा देखिए type same words below plus three, ये जो लिखा हुआ है इसी चीज़ को आपको यहाँ पे टाइप करना होगा। तो कैपिटल में लिखना होगा J H K N A M, ये लिखेंगे और प्लस थ्री भी लिखने को बोल रहा है तो इसको भी आपको यहाँ पे टाइप करना होगा, जो लिखा है उसी चीज़ को लिखना होगा। Are you interested in political research, are you interested in record writing work, are you interested in captcha work और इंटरेस्टेड इन माइक्रो jobs. इसमें आपने जो वहाँ पे पहले लिखा है येस I am interested, तब आपको यहाँ पे सिंपल सा येस करके चारों में येस लिख देना होगा। तो इतना करने के बाद आपको नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। तो फिर यहाँ पे दूसरा पेज ओपन होगा, यहाँ पे आपको विड्रल रूम दिखाई देगा। तो विड्रल लिमिट कितना है, rupees one to rupees eight thousand per day, per day आप इतना विड्रॉ कर सकते हैं। तो विड्रॉ के लिए आपको choose payment method, Amazon पे और गूगल पे है इंडिया के लिए, तो हम सेलेक्ट करेंगे गूगल पे। और इंटरनेशनल वर्कर्स के लिए ये जो ऑप्शन दिखाया गया है, ये जो भारत से बाहर भी अगर ये वर्क करते हैं तो उन लोगों के लिए ये पेमेंट ऑप्शन दिखाया गया है। इसके बाद आपको फिर से नेक्स्ट पे क्लिक कर देना होगा। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे दो क्वेश्चन दिखाई देगा, ये ऊपर वाला नीचे वाला। इसमें आपको जो मैं यहाँ पे आंसर लिखूंगा इसी चीज़ को आपको यहाँ पे आंसर लिखना होगा। सबसे पहले आपको लिखना होगा नाइनटीन सेवेंटी थ्री और नीचे में चले जाना है और आपको टाइप करना होगा नाइनटीन सिक्सटी थ्री। इस तरीके से टाइप करेंगे। इंटर करेक्ट captcha बिलो ये लिख, लिखा गया है, तो यहाँ पे आपको लिखना होगा it's not a captcha, ये लिखना होगा, टाइप करना होगा। इंटर करेक्ट captcha, ये captcha जो है इसको करेक्ट आपको टाइप करना होगा। ओनली कैपिटल लेटर्स आपको यहाँ पे टाइप करना होगा। तो कैपिटल लेटर्स जो जो है जेड है, एक्स है, सी है और सिक्स हंड्रेड एट्टी को आप टाइप नहीं करेंगे और दिखाया गया एच और जी, ये जो कैपिटल में है इतना आपको टाइप करना होगा। रिकॉर्ड राइटिंग वर्क को आपको फाइल डालना है तो ये नहीं डालना होगा आप लोगों को। Do you know refer and earn apps और वेबसाइट, आप जानते हैं तो इसको येस करेंगे। और डब्ल्यू एफ एच कोड यानी कि work from home कोड आपको यहाँ पे डालना होगा। देखिए मैं जो कोड डालूंगा वही आपको डालना होगा। यहाँ सिक्स लिखेंगे, इसके बाद स्मॉल लेटर में जी लिखेंगे, इसके बाद कैपिटल जे कैपिटल के लिखेंगे, स्मॉल में एक्स लिखेंगे और आपको फोर लिखेंगे और यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक कर देना होगा। तो जैसे हमने सबमिट कर दिया है तो सबमिट करने के बाद आपको देखिए इस तरह का दिखाई देगा। तो अब यहाँ पे ये बहुत ही जेन्युइन सा वर्क है, आपको सही तरीके से फॉर्म को फिलअप करना है और आपको यहाँ पे डेफिनेटली वर्क मिलेगा। एक एक captcha को फिलअप करने का आपका सिक्स रुपीज़ यहाँ पे मिलेगा। तो बहुत से वैकेंसीज है, अभी के अभी जाइए और इस फॉर्म को फिलअप कीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, सीधा आप यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं। तो ये बहुत जेन्युइन सा वर्क है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। Thank you.